दोस्तों यहाँ पर एक ट्विस्ट है। अब ट्विस्ट क्या है? तो दोस्तों इस Mac mini M2 को इस्तेमाल करते हुए मुझे एक महीना हो चुका है। इस दौरान मुझे किस किस सिनेरियो में ये जूझता हुआ दिखाई दिया और किस किस मोड़ पर, किस किस पड़ाव पर ये छलांग मारकर आगे बढ़ता हुआ दिखाई दिया, इन सब मुद्दे पर आज बात करने वाले हैं। और अगर इस M2 Mac mini को आप परचेज करना चाह रहे हैं तो ज़रा सा रुक जाइए और इस वीडियो को पूरे ध्यान से देखिए। हो सकता है आप जिस पर्पस के लिए इसे लेना चाह रहे हो उस पर्पस के लिए इस वीडियो में कुछ अहम बिंदु आपको मिल जाए और हो सकता है आपका मन बदल जाए या आप जिस पर्पस के लिए लेना चाहते हैं उसके लिए आपका लेना पक्का हो जाए और आप जल्दी से जल्दी इसे ले लें। तो बहुत सारे कुछ बताने वाला हूँ एक महीने के दौरान मुझे क्या-क्या दिखा इसमें और क्या-क्या कमी इसमें नज़र आई वो सब मैं बताने वाला हूँ। तब तक इस वीडियो को आप पूरा देखिए और दोस्तों अगर आप नए हैं तो इस चैनल पर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और लाइक ज़रूर कर दीजिए इस वीडियो को और शेयर भी कर दीजिए अपने दोस्तों के पास। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दीपेश कुमार और आप देखना शुरू कर चुके हैं techo ikshvaku चैनल। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले कुछ बातों पर गौर करते हैं कि आखिर इस वीडियो में हम ये जो Mac mini M2 है इसके किन किन बिंदुओं पर चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहले इसका review है एक महीने का मेरा, तो इस दौरान मैं कुछ बिंदुओं को टच करने वाला हूं। तो हो सकता है कि उन बिंदुओं को आप जानना चाहते हो। इस वीडियो को देखने के बाद भी अगर कोई प्रश्न आपके मन में होगा तो कमेंट्स के माध्यम से ज़रूर पूछिए, क्योंकि मैं इसका रिप्लाई तुरंत करूंगा। तो सबसे पहले जिन बिंदु पर बात करने वाले हैं वो है इसका अपडेट्स। एक महीने के दौरान मुझे कितना अपडेट्स देखने को मिला, उसके बाद परफॉर्मेंस देखेंगे, उसके बाद गेमिंग सेक्टर देखेंगे कि क्या गेमिंग के लिए ये है या नहीं, उसके बाद रैम स्टोरेज मैनेजमेंट की बात करने वाले हैं कि रैम और स्टोरेज मैनेजमेंट इस Mac mini M2 का कैसा है। उसके बाद फिर वीडियो को एक्सपोर्ट करके दिखाएंगे, रेंडरिंग करके दिखाएंगे कि ये कितना देर लगता है, कितना टाइम लेता है। और दोस्तों उसके बाद अहम चीज़ है सॉफ्टवेयर। M2 में जो सॉफ्टवेयर ऑप्टिमाइजेशन है वो M1 के मुकाबले बढ़ा है या नहीं, और लास्ट में निष्कर्ष पर पहुंचेंगे कि आखिर ये किन लोगों को लेना है। इन सब बिंदुओं पर बात करेंगे इस वीडियो में, तो वीडियो को पूरा देखें, वीडियो पर बने रहें तो आपको सारे सवाल का जवाब जरूर मिलने वाला है। दोस्तों सबसे पहले बिंदु है उस पर बात करते हैं अपडेट्स। तो एक महीने के दौरान मुझे दो अपडेट देखने को मिला। तो जैसा कि देख रहे हैं कि अभी मैक ओएस वेंचुरा 13.3.1 रन कर रहा है, इसके पहले भी अपडेट आ चुका है। तो अपडेट के मामले में एप्पल जानते ही हैं कि बहुत शानदार है, समय समय पर कोई भी प्रॉब्लम्स होता है उसको अपडेट करके देता ही है। तो अपडेट के मामले में बहुत अच्छा है, आपको समय पर जो भी ज़रूरत होगी वो अपडेट आपको देखने को मिल ही जाएगा। अब दोस्तों इसके परफॉर्मेंस की बात करते हैं। तो दोस्तों यकीन नहीं कीजिएगा, मैं इसको शनिवार सुबह से लेकर के सोमवार सुबह तक लगातार 48 घंटा तक इस्तेमाल किया इसके परफॉर्मेंस को नापने के लिए कि आखिर ये किस लेवल तक जाता है, गर्म होता है भी नहीं। शनिवार सुबह से लेकर के सोमवार सुबह तक लगातार इसको यूज किया और सिर्फ चालू नहीं रखा, इसको इस्तेमाल किया। उस दौरान वेब सीरीज देखे, कई गेम्स भी खेला गया, वीडियो एडिटिंग हुआ, यूट्यूब पर वीडियो अपलोड किया गया, उसके बाद वेब सीरीज देखा गया, फोटो एडिटिंग की गई। इन सब चीज़ से होते हुए भी जब मैं इसको टेस्ट करा कि क्या ये हीट हो रहा है, तो हैरान रह गया ये देख करके कि ये ज़रा सा भी हीट नहीं हुआ। तो हीटिंग के मामले में बिल्कुल अच्छा है, आप कितनों भी बेधड़क यूज कीजिए ये हीट नहीं होने वाला है। तो ये बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस ला करके दे रहा है एम टू चिप। दोस्तों इसमें जो फ़ैन लगी हुई है उसकी आवाज़ भी नहीं आपको आएगी और ये चलते रहता है। मैंने कोशिश किया सुनने की लेकिन आवाज़ नहीं सुनाई दी, तो ये अच्छी चीज़ है, ज़रा सा भी शोर शराबा नहीं है। अब दोस्तों इसके गेमिंग सेक्शन की बात कर लेते हैं। तो अगर आप एक हार्ड कोर गेम लवर हैं तो आप इस सिस्टम को नहीं लें तो ही अच्छा है। अगर आप कंटेंट क्रिएटर हैं, एडिटिंग करना चाहते हैं, उसके लिए तो बेधड़क लीजिए, बहुत अच्छा है। लेकिन अगर आप गेम खेलना चाहते हैं तो आज भी आपको इंटेल और विंडोज़ पीसी की तरफ ही बिल्ड करना चाहिए। साठ सत्तर हज़ार में आप विंडोज़ का कोई पीसी बिल्ड कर लीजिए तो आपको बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस ला करके देगा। लेकिन ऐसा नहीं है, हल्का फुल्का गेम भी आप खेल सकते हैं। जैसा कि मैं इसमें एक चेस भी इनबिल्ड दिया गया है, उसको मैं खेलता हूँ जब भी मन करता है। लेकिन वैसे मैं गेमिंग का शौकीन नहीं हूँ तो मेरे लिए है भी नहीं। गेमिंग पर्पज़ के लिए सोच रहे हैं उनके लिए तो मैं सजेस्ट भी नहीं करूँगा। बिल्कुल आप विंडोज़ और इंटेल की तरफ जाइए, कोई इशू नहीं होगा, इसको मत लें आप। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके रैम और स्टोरेज मैनेजमेंट की। तो जब आप इसे न्यूली खरीदेगा तो ये चूँकि दो सौ छप्पन जी बी एस एस डी इसमें लगी हुई है और एट जी बी का रैम है। आप जब न्यूली खरीदिएगा दो सौ दस से लेकर दो सौ पंद्रह जी बी तक का स्टोरेज आपको दिखेगा। लेकिन जैसे जैसे यूजेज बढ़ते जाएंगे ये भी इंक्रीज करते जाएगा, तो ये भरते जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं है, स्मार्ट तरीके से आप इसको मैनेज कीजिएगा तो ये आपका खाली ही रहेगा, इसमें कोई इशू नहीं है। लेकिन ये कोई बड़ी समस्या है नहीं, क्योंकि ऑब्वियसली आप इसके साथ एक एस एस डी यूज कीजिएगा और दो एस एस डी यूज करता हूँ, दो वीडियो है आपको आई बटन में देखने को मिल जाएगा, आप जाकर के चेक कीजिएगा, सारे वीडियोज़ आपको वहाँ देखने को मिल जाएगा कि कौन-कौन सा यूज करता हूँ। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके रैम की कि क्या आठ जी बी का रैम सफिशियंट है, क्या मुझे आठ जी बी वाले बेस वेरिएंट के साथ जाना चाहिए या सोलह जी बी के पास जाना चाहिए। दोस्तों मैं एक बात साफ-साफ बता दूं कि ये जब सिस्टम मैं खरीद रहा था तो यूट्यूब पर मैंने बहुत सारे वीडियो सर्च करा, उसमें एट जी बी वाले वेरिएंट पर सब कोई अच्छा ही बता रहे थे, लेकिन जब ग्राउंड लेवल पर इसके टेस्टिंग की बात आती है तो नतीजा कुछ और ही निकलता है। तो क्या नतीजा है, आप बने रहिए। आप यहाँ तक पहुँच ही गए हैं वीडियो के तो आप लाइक कर दीजिए अगर अभी तक लाइक नहीं किए तो। किसी भी सिनेरियो में मुझे कोई दिक्कत देखने को नहीं मिली है एट जी बी रैम के साथ, सारे कुछ अच्छे चले हैं। इस पर मैंने वीडियो गेम्स भी खेला हूँ, वीडियो एडिटिंग भी मैं करते रहता हूँ बहुत ही अच्छे तरीके से। आप जो अभी वीडियो देख रहे हैं वो इसी पर एडिट किया हूँ, फोटो एडिटिंग भी करते रहता हूँ, फोटोशॉप भी यूज करता हूँ, इस पर वेब सीरीज भी देखता हूँ, तमाम वैसे सारे मल्टीमीडिया के कार्य भी मैं कर चुका हूँ, कोई अभी तक दिक्कत नहीं है। दोस्तों यहाँ पर एक ट्विस्ट है। अब ट्विस्ट क्या है तो दोस्तों ट्विस्ट ये है कि जब मैं इस आईफोन, जो मेरे पास आईफोन थर्टीन है, इससे मैं वीडियो रिकॉर्ड करके और जो वीवो वी ट्वेंटी थ्री है जिससे वीडियो रिकॉर्ड हो रही है उसका मैं फोर के वीडियो दोनों एक साथ जब एडिटिंग करता हूँ इस पर और लेयर पर लेयर चढ़ाता हूँ, चार पांच लेयर करता हूँ और उसके बाद फोर के वीडियो में रेंडरिंग करता हूँ तो कोई इशू नहीं होती है, बिंदास रेंडर कर देता है और बहुत ही फास्ट करता है। यहाँ पर एक प्रॉब्लम ये है कि जब मैं अपने डी एस एल आर से फोर के फुटेज निकालता हूँ और उसकी एडिटिंग करता हूँ और जब मैं दो तीन चार लेयर इस पर लगाता हूँ, आईफोन का, वीवो का, इन सब का जब फोर के वीडियोज़ को एक साथ मिक्स करके इसको इस्तेमाल करता हूँ तो ये जो है मेरा सिस्टम बिल्कुल स्लो हो जाता है और बहुत कुछ अटकने लगता है और फिर इसको हटाने के लिए इसको कैंसिल करना पड़ता है और उसके बाद फिर पहले ही की तरह आराम से स्मूथ चलने लगता है। तो ये एक इशू देखने को मिला है मुझे कि जो डी एस एल आर का जो फोर के फुटेज है सिक्सटी एफ पी एस की, उसको रेंडरिंग करने में और एडिटिंग करने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है। और दिक्कत क्या होती है कि आपका जो रैम का जो ग्राफिक्स है वो रेड होने लगता है, इसका मतलब कि रैम का जो साइज़ है वो कम पड़ने लगता है। तो यहाँ पर एक बात आती है कि अगर आप फ्यूचर प्रूफ देखना चाहते हैं, आप ऐसा सिस्टम लेना चाहते हैं जो आप कोई भी वीडियो एडिट कर सकें, तो उसके लिए आपको सोलह जी बी का रैम आपको ज़रूर जाना चाहिए। सोलह जी बी की तरफ ही आपको भागना चाहिए, ये आपके लिए नहीं है। अगर आपके पास बजट है तो आप थोड़ा सा बजट बढ़ा करके आप सोलह जी बी वाले वेरिएंट के साथ ही जाएं। मैं आपको यही सलाह दूंगा कि आप सोलह जी बी वाले के साथ जाएं, इसके साथ नहीं जाएं। लेकिन आप ऐसे यूज़र हैं जो नॉर्मल एडिटिंग करते हैं, ज़्यादा आपको हाई एडिटिंग करने की ज़रूरत नहीं है प्रोफेशनल लेवल पर, और आप मल्टीमीडिया के काम करते हैं और तमाम ऐसे normal video editing, photo editing, web series देखते हैं और सारे कुछ करते हुए आप अगर इस्तेमाल करना चाहते हैं तो 10 साल तक ये आठ जी बी और दो सौ छप्पन जी बी वाले वेरिएंट आपको कोई नुकसान नहीं देगा। आप बहुत खुश रहेंगे, अच्छे से यूज कर पाइएगा, बहुत स्मूथ चलता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। ये बहुत ही अच्छा सिस्टम है और एप्पल बहुत सस्ते में बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट ला करके दिया है। अब बात कर लेते हैं इसके सॉफ्टवेयर और ऐप मैनेजमेंट की कि कैसा चलता है। दोस्तों, जब एम वन आया था मार्केट में एप्पल के तरफ से, तो जो इसके ऐप्स थे बहुत सारे ऑप्टिमाइज नहीं थे उस समय, लेकिन धीरे धीरे जब एम टू आते आते इसके सारे ऐप्स जो हैं बहुत ऑप्टिमाइज हो गए हैं, बहुत स्मूथली चलते हैं। इसके ऐप स्टोर में जाइएगा तो आपके तमाम ऐसे सॉफ्टवेयर हैं जो आपको ज़रूरत है, जो आपको चाहिए होते हैं, वो सारे यहाँ आपको देखने को मिल जाएंगे और सारे वेल ऑप्टिमाइज है, सारे सपोर्ट करते हैं, बहुत ही इफिशियंट है, स्मूथ चलता है, कोई दिक्कत आपको देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ तक कि आपके आईफोन, आईपैड के भी जो ऐप हैं वो भी आराम से इसमें चलता है और उसी तरह का परफॉर्मेंस देता है, उससे एक लेवल ज़्यादा ही परफॉर्मेंस देता है, क्योंकि इसमें एम टू चिप लगा हुआ है। तो मोस्टली ऐसे व्यूअर्स हैं जो इस चैनल पर आते हैं, वीडियो देखते हैं, लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो उनसे निवेदन यही है, बहुत एफर्ट लगता है, बहुत समय लगता है और उम्मीद रहती है कि आप सब्सक्राइब करेंगे, आप वीडियो देखेंगे। तो अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखें कि मैं आपका सब्सक्राइबर हूं, तो रिप्लाई मेरे तरफ से मिलेगा। और आपके मन में इस सिस्टम को लेकर के कोई भी सवाल है, कभी भी है, तो आप बेधड़क पूछिए, आपको तुरंत रिप्लाई मिलेगा, ये मेरा वादा है। तो दोस्तों, इसमें मैक ओ एस वेंचुरा जो है बिल्कुल आईपैड ओ एस की तरह इसमें कस्टमाइज़ कर दिया गया है। आप जब इसको इस्तेमाल कीजिएगा पहली बार तो आपको लगेगा कि हम आईपैड ही इस्तेमाल कर रहे हैं, उसी तरह के इसको कस्टमाइज़ कर दिया गया है मैक ओ एस वेंचुरा को। दोस्तों, अब इसके पोर्ट की बात कर लेते हैं। तो इसमें मुझे कमी देखने को मिली है, ये बहुत भारी कमी है। इसके जो पोर्ट्स हैं वो पर्याप्त नहीं है, क्योंकि जब मैं डी एस एल आर से शूट करता हूँ और डायरेक्ट उसमें लगा करके उसके पोर्ट से यू एस बी से इसको इंपोर्ट करने की कोशिश करता हूँ जो भी डेटा है, तो वो नहीं होता है, वो सपोर्ट नहीं दिया गया है। उसके लिए जो इसका बड़ा सा कार्ड रीडर है वो निकालना पड़ता है, तो जो बड़ा सा एडेप्टर है उसको मैं कहाँ लगाऊँ, उसको लगाने के लिए कोई पोर्ट्स ही नहीं दिया गया है, तो ये एक बड़ा लफड़ा हो जाता है। उसके लिए आपको दोस्तों एक यूएसबी हब लेना पड़ेगा और यूएसबी हब पर मैं वीडियो रिसेंटली बनाया हूँ, आई बटन में है, उसको जा करके देख लीजिए कि कौन सा हब इसके लिए सफिशिएंट है। और दोस्तों इन फ्यूचर में एक वीडियो बनाने वाला हूँ इसमें Mac mini के एक्सेसरीज के बारे में कि आपको इसके साथ कौन-कौन सा चीज़ लेना है और तभी आप इसको आराम से इस्तेमाल कर पाइएगा। दोस्तों अब निष्कर्ष की बात करते हैं कि क्या ये जो M2 Mac mini है वो आपको लेना चाहिए और किन लोगों को लेना है और किन लोगों को नहीं लेना है। तो दोस्तों साफ-साफ मैं बता दूं कि अगर आप ऐसे यूज़र हैं जो हाई लेवल पर प्रोफेशनली आप वीडियो एडिट करना चाहते हैं तो आपके लिए ये नहीं है। आपके लिए इसका जो अपग्रेडेड वर्जन है प्रो, वहाँ जाइए, उसमें जाइए और एट जी बी वाले वेरिएंट कभी नहीं लीजिए, क्योंकि इसका नतीजा मैं भुगत रहा हूँ। अगर मुझे ये पता होता तो मैं सोलह जी बी की तरफ ही जाता, लेकिन अब ले लिया तो इसको इस्तेमाल कर ही रहा हूँ, ऐसा कुछ दिक्कत नहीं है। लेकिन हाँ, अगर आप अभी ही सुधर जाइए तो अच्छा है, सोलह जी बी की तरफ जाइए। और दोस्तों सारे सिनेरियो में ये बहुत अच्छा काम करता है। ओवरऑल एक बहुत ही शानदार सिस्टम है, एप्पल इतना सस्ता में ला करके दिया है। दोस्तों अगर इसके लिए अगर मन में आपको कोई संदेह है, कोई प्रश्न है तो आप लिख डालिए, कमेंट्स करिए। और इस वीडियो को देखने के लिए यहाँ तक बहुत बहुत धन्यवाद। आपके मन में कोई सुझाव है तो वो भी ज़रूर कमेंट्स के माध्यम से मुझे बताइए। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। और दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।